बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं बनाऊंगी मटर मशरूम्स। इसके लिए मैंने लिए हैं दो अदद टमाटर हैं, दो प्याज। प्याज को मैं चॉप कर लूँगी और तीन से चार हरी मिर्च, मशरूम्स चाहिए मुझे आधी प्याली और मटर एक प्याली, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से, हल्दी एक चम्मच छोटी, सफ़ेद ज़ीरा, पिसा हुआ गरम मसाला और सुरख मिर्च एक चम्मच। अब मैं बनाना शुरू करूँगी और सबसे पहले मैं फ्राई पैन में डालूँगी थोड़ा सा ऑयल और इसमें मैं करूँगी मटर जो लिए थे मैंने, उन्हें मैंने थोड़ा सा बॉईल कर लिया है और बॉईल करने के बाद इससे मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी मटरों को। इसमें जब तक मटर फ्राई हो रहे हैं इतने में मैं मशरूम जो उनसे हैं उनकी कटिंग कर लेती हूँ। जी, इनकी मैं कटिंग कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा छोटे नहीं करूँगी, दो पीस करके तो इनको साइड पे रखते जाएंगे। जी, मटर फ्राई हो चुके हैं, इन्हें मैं निकाल लूँगी अब प्लेट में। मटर निकालेंगे उसी पैन में मैं अब थोड़ा सा ऑयल डाल के तो मशरूम्स जो लिए हैं मैंने वो फ्राई कर लूँगी। बस चंद सेकंड इसे फ्राई करके तो इसे भी मैं निकाल लूँगी। अब इसका मसाला बनाना शुरू करूँगी। इसके लिए मैं डालूँगी तकरीबन तीन से चार चम्मच कुकिंग ऑयल के। घी गर्म होने के बाद इसमें मैं डालूँगी सफ़ेद ज़ीरा। इसे थोड़ा सा मैं कड़कड़ा लूँगी और इसके बाद इसमें शामिल करूँगी मैं चॉप किया हुआ प्याज। जब ज़ीरे की खुशबू आने लग जाए तो इसमें मैं शामिल करूँगी चॉप किया हुआ प्याज। दो प्याज लिए थे मैंने, उन्हें मैंने चॉप कर लिया, वो मैंने अब इसमें शामिल कर दिया। जी, प्याज को 10 से 15 मिनट के लिए मैंने ऐसे भून लिया हल्की आंच पे ऑयल के साथ। अब मैं इसमें डालूंगी ये टमाटर को और हरी मिर्च। दो मैंने हरी मिर्च ली थी, दो टमाटर, उनको मैंने उनका मैंने पेस्ट बना लिया, वो मैं शामिल करूँगी इसमें।
अब मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक इसमें और सुरख मिर्च पिसी हुई एक चम्मच, हल्दी डालूँगी आधा चम्मच और इनको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी ताकि अच्छे से मसाला जैसा हमारा तैयार हो जाए। इसमें एक कप मैंने पानी का डाला है और इसे हल्की आंच पे मैं मसाले को भूनने दूँगी, पकने दूँगी ताकि ये मसाला जो सा अच्छी तरह यकजा हो जाए। जी, अब मैं डालूँगी इसमें मटर। और मटर क्योंकि फ्राई किया है मैंने, इसलिए ज़्यादा नहीं पकेंगे। और इसके साथ ही मैं डालूँगी मशरूम। इन्हें डालने के बाद थोड़ा सा अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। जी भी बस इसमें अब मैंने डाले हैं दो से तीन हरी मिर्च साबुत ही और थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला डाल दूँगी खुशबू के लिए। और ये तकरीबन हमारा तैयार हो चुका है। ये मटर मशरूम्स हमारा रेडी है। अब अब मैं करूँगी डिश आउट। चूल्हा कर देते हैं बंद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मज़े के बने हैं, बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और मशरूम्स में काफ़ी ज़्यादा मिकदार में प्रोटीन्स होती हैं, जो कि जो बच्चे गोश्त ज़्यादा नहीं पसंद करते उनकी कमी जो सी अल्टरनेट उसका इसमें ये कि मशरूम्स आप उन्हें खाने को दें तो जो प्रोटीन्स हैं वो इनको पूरी इसमें मिल जाएंगी। जी, थोड़ी सी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी क्रीम, जिससे इसका मज़ा और भी ज़्यादा दोबाला हो जाएगा। ये इंडिया में बड़े शौक़ से खाई जाती है ये वाली डिश, मटर मशरूम्स। जी, अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। कल एक नई डिश के साथ मैं आपके साथ मैं आपके साथ शेयर करूँगी नई डिश कोई भी बनाना। अपना बहुत सा ख्याल रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।